ओके, तो कंफ्यूजन ये है कि इन दोनों फोन का प्राइस सेम है and on paper camera, processor, battery, display specs भी इन दोनों का सेम है। एंड बहुत से लोग जानते हैं कि iQOO का मैन्युफैक्चरर वीवो है, तो इसीलिए बहुत से लोग बोल रहे हैं कि ये दोनों फोन सेम है, बस दोनों का नाम अलग है। बट T3 का लुक अलग है, कैमरे सेटअप में बम्प नहीं है एंड सबसे बड़ी बात कैमरा दो नहीं तीन दिया गया है इसमें। एंड इवन आपने कई बार देखा भी होगा कि सेम प्रोसेसर वाले फोन में भी डिफरेंट रिजल्ट्स मिलते हैं, तो क्या अभी भी दोनों ही फोन को सेम माना जाएगा? Let's find out. तो भाई पहली बात, दोनों का बॉक्स कंटेंट सिमिलर है, cable, pin, paper and flexible case तो दोनों में सेम मिलता ही है, साथ में चार्जर भी सेम है। इवन दोनों में वीवो का ही चार्जर है। पिता की प्रॉपर्टी बेटा ले गया, इसमें कोई आश्चर्य वाली बात नहीं है। खैर जो भी हो, बट दोनों का लुक एकदम डिफरेंट है। एक में ब्रश्ड टाइप डिजाइन है, एक में थोड़ा डायमंड कट डिजाइन है। बट हाँ, दोनों के ही बॉडी मटेरियल सेम है, plastic body and plastic frame के साथ में दोनों ही आते हैं। दोनों का मैट फिनिश है, तो इसीलिए दोनों में ही फिंगर इंप्रेशंस नहीं आते हैं। बट हाँ, Z9 में कैमरे सेटअप पर इजिली आते हैं। खैर वहीं डिस्प्ले की बात करें तो वो भी भाई एकदम सिमिलर ही है, same size, same bezel, same colour contrast दोनों के डिस्प्ले में मिलते हैं। दोनों में एमोलेड डिस्प्ले है, HDR10 का सपोर्ट है, इवन रिजोल्यूशन सपोर्ट भी सेम है। यूट्यूब पर 2160p का मैक्स रिजोल्यूशन दोनों में मिलता है एंड दोनों में ही मैक्स रिजोल्यूशन पर कोई जिटर देखने को नहीं मिलता है। खैर वहीं दोनों ही फोन का ब्राइटनेस भी सेम है एंड दोनों ही में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, जो कि हर एक जगह सपोर्टेड है दोनों में ही। तो भाई डिस्प्ले वाइज दोनों ही फोन एकदम सेम है। वहीं साइड वाइज देखें तो राइट में दोनों ही में पावर बटन, उसके ऊपर वॉल्यूम की, ऊपर की तरफ दोनों ही में सेकेंडरी MIC, लेफ्ट में कोई सेटअप नहीं, नीचे की तरफ भी हर एक पोर्ट्स एंड बटन सिमिलर है दोनों में। इवन सिम स्लॉट भी दोनों में सेम मिलता है, दोनों में ही आप दो सिम लगा सकते हैं। एंड वहीं दोस्तों दोनों ही फोन का थिकनेस भी सेम है, इवन दोनों ही फोन का वेट भी सेम है। तो भाई अब हम कह सकते हैं कि दोनों ही फोन का शेप एंड साइज एकदम सिमिलर है। वैसे दोनों ही फोन का शेप एंड साइज सिमिलर है, इसका कंफर्मेशन लेने के लिए मैंने दोनों ही फोन के कवर को एक्सचेंज करके देखा। T3 में तीन कैमरा है, तो इसीलिए कैमरे वाला पार्ट नहीं फिट हो रहा है, नहीं तो बाकी सब कुछ एकदम परफेक्टली फिट हो रहा है। तो भाई हमने देखा कि इन दोनों ही फोन का बॉडी एंड डिस्प्ले एकदम सेम है। बट स्पीकर की बात करें तो दोनों ही फोन में डुअल स्पीकर दिया गया है, जिसकी लाउडनेस एंड क्वालिटी दोनों ही फोन की डिट्टो सेम है। बट परफॉर्मेंस का क्या सीन है, चलिए वो भी देख लेते हैं। बट उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE जरूर करिएगा, क्योंकि आप लोगों को ही कंफर्मेशन दिलाने के लिए मैं इतनी सारी टेस्टिंग कर रहा हूँ। खैर वैसे प्रोसेसर की ओर देखें तो दोनों ही फोन में सेम लगाए गए हैं एंड मैंने AnTuTu check किया, थ्रॉटल टेस्ट किया, तो भाई दोनों ही फोन का एकदम सिमिलर रिजल्ट मिला। बस 19-20 वाला ही फर्क मिलता है दोनों के रिजल्ट में। बट क्या ये 19-20 वाला फर्क रियल लाइफ टेस्टिंग में भी मिलेगा? उसी को कंफर्म करने के लिए मैंने दोनों ही फोन में पहले ऐप ओपनिंग टेस्ट किया। तो भाई जब मैंने Instagram एंड यूट्यूब खोला तो Z9 तेज था, बट वहीं जब मैंने अप डाउन खोला तो T3 तेज था। बट आप दोनों के स्पीड को सेम ही मानकर चलिए, क्योंकि भाई जो भी डिले था वो एक सेकंड का भी नहीं था, एक सेकंड से कम का अंतर था। एंड वहीं जब मैंने दोनों ही फोन में BGMI खोला तो इस टाइम T3 सिर्फ दो सेकंड पीछे था। तो ये भी एक काफी छोटा डिफरेंस है, तो इसीलिए आप दोनों के ऐप ओपनिंग स्पीड को सेम मानकर चलिए। एंड वहीं जब मैंने दोनों ही फोन में सेम वीडियोस को लेकर एक्सपोर्ट किया तो भाई यहाँ पर भी दोनों ही फोन का स्पीड एकदम सिमिलर मिला। एंड वैसे दोस्तों इन दोनों ही फोन के हीटिंग डिफरेंस को पता करने के लिए मैंने दोनों ही फोन में हीटिंग टेस्ट भी किया। हीटिंग टेस्ट करने के लिए मैंने 30 मिनट का BGMI खेला एंड 30 मिनट का वीडियो रिकॉर्डिंग किया। तो भाई ये कुछ रिजल्ट मिले जो कि एकदम सिमिलर टाइप ही हैं, चाहे वीडियो रिकॉर्डिंग वाला रिजल्ट देखिए चाहे BGMI वाला ही हीटिंग रिजल्ट क्यों ना देखिए। एंड वैसे दोस्तों BGMI experience की बात करूँ ना तो वो भी मुझे काफी सिमिलर ही मिला, मतलब आप सेम ही मानकर चलिए। एंड जो सेटिंग वगैरह था वो भी दोनों ही फोन में सेम था, मतलब कि स्मूथ पर एक्सट्रीम एंड HDR की अल्ट्रा की सेटिंग मिलती है। तो इन सब चीजों को देखते हुए कहा जा सकता है कि इन दोनों फोन का परफॉर्मेंस एकदम सेम है। एंड अगर आपको T3 का परफॉर्मेंस और डिटेल में जानना है तो आप इस वीडियो में iQOO Z9 का detail performance test and result देख सकते हैं। खैर परफॉर्मेंस तो दोनों का सेम है, बट कैमरे की बात करें तो यहाँ पे भी स्पेक्स तो सेम है ही, बट T3 में एक एक्स्ट्रा फ्लिकरिंग सेंसर दिया गया है जो कि लो लाइट में थोड़ा इफेक्टिव होगा, ऐसा वीवो ने कहा है। तो इस चीज को भी मैंने चेक किया है, बट उसको भी मैं बाद में देखूंगा, पहले नॉर्मल पिक्चर्स की बात करें तो भाई कलर, कॉन्ट्रास्ट, सैचुरेशन दोनों ही फोन का सेम है। लाइक ह्यूमन की पिक्चर्स में देखिए, चाहे ऑब्जेक्ट की पिक्चर्स में देखिए, चाहे फूल पौधों में देखिए, तो कलर वगैरह सब कुछ सेम मिलेगा। बट हाँ, कुछ फोटोज लाइक इसमें ऑरेंज कलर, इस वाले फोटो में इस पार्ट में रेड कलर को देखिए, इस वाले में रेड रोज को देखिए, इस फोटो में रेड फूल को देखिए, तो हल्का सा मोर सैचुरेटेड T3 दिखेगा। इन्हीं दो चार फोटोज में काफी माइन्यूट सा सैचुरेशन वाला डिफरेंस निकल कर आता है, नहीं तो भाई किसी और फोटो में कोई डिफरेंस नहीं है कलर में। एंड वहीं डिटेलिंग्स की बात करें तो नॉर्मल मोड के फोटोज की डिटेलिंग्स को आप देखिए तो सिमिलर है। एंड इवन अगर 50 मेगापिक्सल की फोटोज को जूम करने पर देखें तो डिटेलिंग्स हूबहू एकदम सिमिलर मिलती हैं। एंड इवन डायनेमिक रेंज भी दोनों ही फोन का सेम है, साथ में पोर्ट्रेट शॉट भी एकदम सेम मिलता है। एंड वहीं नाइट मोड का भी किस्सा एकदम सेम है, फोटो में कोई डिफरेंस निकाल पाना काफी मुश्किल है। एंड वैसे T3 के थर्ड वाले कैमरे को चेक करने के लिए मैं लो लाइट में गया, एक बार सेकी हैंड से कैमरे को बंद करके पिक्चर्स क्लिक की एंड एक बार सेकी हैंड से बिना कैमरे को बंद किए हुए पिक्चर मैंने क्लिक किया, तो भाई जो दोनों फोटोज निकल के आई उनमें कोई डिफरेंस नहीं मिलता है। इसका मतलब T3 का थर्ड वाला कैमरा ऑन पेपर ही यूजफुल है, नहीं तो रियल लाइफ में कोई यूज नहीं है इसका। एंड वैसे दोस्तों वीडियोग्राफी की बात करें तो दोनों में रिजोल्यूशन सपोर्ट सेम मिलता है एंड जो क्वालिटी एंड सैचुरेशन एंड जो डिटेलिंग्स हैं वो भी एकदम हूबहू सेम मिलती हैं। एंड इवन दोनों ही फोन में स्टेबलाइजेशन के लिए O I S E I S दिया जाता है एंड दोनों ही फोन का ओ I S तो उतना इफेक्टिव नहीं है, बट दोनों ही फोन का ई I S एकदम सेम है एंड काफ़ी इफेक्टिव भी है। तो भाई ओवरऑल इन दोनों फोन के कैमरे को भी आप सेम ही मानकर चलिए, बस इक्का दुक्का फोटोज में सेचुरेशन वाला डिफरेंस है, नहीं तो किसी भी मोड्स एंड किसी भी जगह इन दोनों फोन का कैमरा अलग नहीं है। एंड वैसे इन दोनों फोन का कैमरा एकदम सेम है, इसीलिए मैंने इन दोनों फोन का कैमरा कंपैरिजन एकदम डिटेल में नहीं किया, क्योंकि Z9 का कैमरा कंपैरिजन मैं ऑलरेडी काफी डिटेल में दे दिया हूँ। तो अगर आप इस वाले वीडियो को देखेंगे तो आप T3 के कैमरे को इजिली समझ पाएंगे। खैर वैसे बाकी चीजें like fingerprint, face unlock speed and gyroscope and auto brightness भी मैंने दोनों फोन का चेक किया तो मुझे दोनों ही फोन का एकदम सिमिलर मिला। एंड वहीं दोस्तों सॉफ्टवेयर की बात करें तो दोनों का सॉफ्टवेयर एकदम सेम है, दोनों में एंड्रॉइड 14 है, दोनों का यूआई सेम है, इवन दोस्तों दोनों में नंबर ऑफ ब्लूटवेयर्स भी सेम है एंड दोनों में ही सेम अपडेट प्रॉमिस किया गया है। तो भाई ओवरऑल कंक्लूजन यही है कि वीवो ने इस T3 को सिर्फ और सिर्फ फ्लिपकार्ट पर अलग से बेचने के लिए बनाया है, क्योंकि iQOO Z9 Amazon exclusive है। एंड यही सेम काम Realme ने अपने Narzo 60X, 11X and C67 के साथ किया था। एंड वैसे यहाँ तो गनीमत है कि दो सेम फोन सेम प्राइस के साथ में है, बट Realme का Narzo 60X, 11X, C67 same phone थे, बट प्राइसेस डिफरेंट डिफरेंट थे। सच बात है भाई, मैंने वीडियो भी दिया था इस पर। खैर छोड़िए इस बातों को, नहीं तो काफ़ी लंबा खींचेगा, साथ में जुबान भी गंदी होगी। तो भाई ये वीडियो कंफर्मेशन देता है कि T3 copy phone है iQOO Z9 का, तो इसीलिए अगर आप Z9 का ये दोनों डिटेल वीडियो देखते हैं तो आपका T3 भी कवर हो जाएगा। खैर दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो SUBSCRIBE करके जाइएगा। मिलते हैं जल्द, ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।